दोस्तों, मिलिए मेरे विंडोज़ पीसी से, जिसके अंदर करंटली अभी Windows 11 इंस्टॉल्ड है, और मिलिए मेरे Android TV से, जिसके अंदर मैं जब चाहे मेरा फेवरेट शो देख सकता हूँ। ये दोनों ही चीज़ें अलग अलग नहीं है दोस्तों, एक ही कंप्यूटर के अंदर Windows 11 भी है और Android TV भी है। जब मर्जी हो मैं विंडोज़ पे काम कर लेता हूँ, और जब कभी मन नहीं लगता, बोर होता हूँ, तो मैं टीवी देख लेता हूँ। दोस्तों, बहुत ही आसानी से आप भी इस तरह का dual boot Windows plus Android TV बना सकते हैं। बस वीडियो में बताए गए स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना है और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। तो आज की TechnoBaazi शुरू करते हैं। अब कंप्यूटर में टीवी चलाना है तो दोस्तों इसका सेटअप तो करना पड़ेगा। सेटअप करने के लिए हमें टीवी की आईएसओ फाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो आपको जाना है डिस्क्रिप्शन के अंदर और वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। सिंपली है, लिंक को आपको कर लेना है कॉपी और जो भी ब्राउजर आप यूज करते हैं ब्राउजर ओपन कीजिए, एड्रेस बार के अंदर लिंक को कर दीजिए पेस्ट। पेस्ट करने के बाद एंटर करना है और सिंपली इसके बाद इसकी जो आईएसओ फाइल है वो डाउनलोड होने लग जाएगी। ठीक है, हज़ार एमबी के आसपास की ये फाइल है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। फिलहाल मैंने डाउनलोड कर रखी है तो मैं इसे कर देता हूँ कैंसिल। और दूसरी चीज़ है रिफ्यूज़ टूल। रिफ्यूज़ अगर आपने काम लिया है तो आपको पता ही होगा, बहुत ही यूजफुल यूटिलिटी है। तो हम रिफ्यूज़ की वेबसाइट पे जाएंगे और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके हम नीचे आएंगे और जो भी इसका लेटेस्ट वर्जन होगा इसको भी डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद आपको लेनी है एक पेन ड्राइव। पेन ड्राइव को अपने सिस्टम से कनेक्ट करना है और इसके बाद हम जाएंगे डाउनलोड्स के अंदर। ये है हमारा डाउनलोड्स। ठीक है, रिफ्यूज पर राइट क्लिक करेंगे, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन करेंगे। हाँ, पेन ड्राइव में अगर कोई डेटा है तो मेक श्योर आप उसका बैकअप ले लें, क्योंकि ये जो प्रोसीजर है उसके अंदर हमारी पेन ड्राइव फॉर्मेट हो जाएगी। ठीक है, तो एक बार हम इसको अपडेट के लिए मना कर देते हैं। अब यहाँ पर हमारी जो Device है दोस्तों, ये हमारी पेन ड्राइव है जो कि इसने ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो सेलेक्ट वाला बटन है इसके ऊपर क्लिक करना है और जो हमारी आईएसओ फाइल है टीवी वाली उसको ओपन कर लेना है। इसके बाद हमारी जो Windows 11 है ये ईएफआई मोड के अंदर इंस्टॉल्ड है, तो हम यहाँ पर इसे जीपीटी कर लेते हैं। और इसके बाद वॉल्यूम नेम हम दे देते हैं यहाँ पर A N D R O I D Android TV और बाकी की चीज़ें हम एज चीज़ रहने देते हैं। और इसके बाद सिंपल स्टार्ट। वार्निंग आती है कि आपका डेटा जो भी है वो सब डिलीट हो जाएगा, कोई बात नहीं, ओके कर देते हैं हम। इसके बाद ये आपकी Android TV की बूटेबल पेन ड्राइव रेडी हो गई है। बूटेबल पेन ड्राइव रेडी करने के बाद हमें क्या करना होगा, Dual Boot के लिए एक पार्टीशन रेडी करना होगा। अभी आप देख सकते हैं दिस पीसी के अंदर यहाँ पर अभी हमारा सिंगल एक सी ड्राइव है, तो हमें क्या करना होगा, Dual Boot बनाने के लिए इसको श्रिंक करना होगा। तो हम आएंगे दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, मोर में जाएंगे और यहाँ पर मैनेज ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इसको हम कर देते हैं एक्सपेंड और डिस्क मैनेजमेंट के अंदर हमको आना है। और यहाँ पर हमें क्या करना है, जो सी ड्राइव है इसको हम थोड़ा सा श्रिंक कर लेते हैं और श्रिंक कम से कम 10 जीबी का स्पेस होना ज़रूरी है Android TV के लिए। और हम यहाँ पर तकरीबन इसको दे देते हैं बीस जीबी के अप्रॉक्स हम ये पार्टीशन बना देते हैं। ओके, तो ये हमारा बीस जीबी का अनअलोकेटेड स्पेस के रूप में यहाँ पर शो हो गया है। राइट क्लिक करेंगे, सिंपल वॉल्यूम देंगे हम और यहाँ पर हम इसे दे देते हैं A N D R O I D Android TV. Partition का हमने वॉल्यूम लेबल ये दे दिया है। ओके, वॉल्यूम लेबल देना यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है ताकि जब भी हम इंस्टॉलेशन करें Android TV का तो हमें पता चल जाए कि कौन से पार्टीशन के अंदर हमें इंस्टॉल करना है। ठीक है, प्रिपरेशन हमारी पूरी हो गई है। अब आपको करना होगा सिस्टम को रीस्टार्ट और पेन ड्राइव से सिस्टम को बूट करवाना होगा। और रीस्टार्ट करने के बाद आपको आपके सिस्टम के टेम्परेरी बूट मेन्यू को ओपन करना है और यहाँ से हमने जो पेन ड्राइव बनाई है उसको सेलेक्ट करना होगा। अब देखिए अलग-अलग मदरबोर्ड के अंदर अलग-अलग हॉटकीज होती है टेम्परेरी बूट मेन्यू को ओपन करने के लिए। मेरे केस के अंदर एफ ट्वेल्व से बूट मेन्यू ओपन हुआ है, तो आपको ये चेक करना पड़ेगा आपके मदरबोर्ड में कौन सी हॉटकी है। सिंपल, इसके बाद आपको एंटर पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह के ऑप्शंस आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपको लास्ट में ऑप्शन मिलता है इंस्टॉलेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए इसके बाद कुछ इस तरह का सिनेरियो आपके सामने आ जाता है। हमने यहाँ पर जो Android TV वाला पार्टीशन बनाया था ये पार्टीशन यहाँ पर शो हो रहा है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आना होगा और इसके बाद ओके पे क्लिक करना होगा। अब ये पूछता है कि आपको फॉर्मेट करना है या नहीं करना है पार्टीशन को, तो बिल्कुल हमको क्या करना होगा, ई एक्स टी फोर वाला जो पार्टीशन है इस फॉर्मेट के अंदर इसे फॉर्मेट करना है, तो ओके कर देते हैं हम। इसके बाद ये कहता है कि भैया जो आपने फॉर्मेट चूज किया है उससे आपके पार्टीशन का सारा डेटा लॉस हो जाएगा, तो यस। इसके बाद ऑप्शन आ रहा है do you want to install E F I grub two, yes. And उसके बाद कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज हमारे सामने आ जाता है, Android TV is installed successfully, okay कर दीजिए। आपका सिस्टम जो है वो रीस्टार्ट होने लग जाता है और इसके बाद आप देखेंगे कि गूगल टीवी अब चालू हो जाता है। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है setup your TV with an Android phone और टैबलेट, तो अभी हम फिलहाल कर देते हैं इसको स्किप। अब देखिए यहाँ पर यह पूछता है कि आपका वाईफाई नेटवर्क कौन सा है जिसको आपको इससे कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर मैं अपने वाईफाई से इसे कनेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर साइन इन के ऑप्शन आ रहे हैं, तो आपको सिंपल साइन इन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आपकी ईमेल आईडी देनी है, ईमेल आईडी का पासवर्ड आपको टाइप करना है, टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करना होगा और जाहिर सी बात है लोकेशन सर्विस को आप चाहें तो येस कर सकते हैं, चाहे तो नो कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं कर देता हूँ इसको नो। अब हेल्प नहीं चाहिए हमको इसकी इंप्रूव Android TV के लिए, तो इसको कर देते हैं हम नो। गूगल असिस्टेंट कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे हम और फिलहाल हम इसे कर देते हैं नो थैंक्स और your assistant is ready continue कर देते हैं हम। Choose a name of your Nexus player, तो हम यहाँ पर कर देते हैं Android TV.
Welcome to Android TV. अब इसके बाद यहाँ पर कई सारे आपको इसके अंदर ट्यूटोरियल्स दिए जा रहे हैं, तो आपको इनको एक बार देख लेना होगा, ठीक है। और सिंपल है, इसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना होगा। तो ये आपका टीवी अब रेडी हो गया है। अब आप यहाँ पर चाहें तो काफ़ी सारे इसके अंदर ऑप्शंस हैं, यूट्यूब आप डायरेक्ट देख सकते हैं और काफ़ी सारे इसके अंदर और भी ऑप्शंस आ गए हैं। यहाँ से आप डायरेक्ट जियो सिनेमा देख सकते हैं, Disney Hotstar, Zee five, M X Player, Prime Videos, Voot, YouTube Kids, Alt Balaji, यानी कि जो भी एक टीवी के अंदर ऑप्शंस होते हैं वो सारे ऑप्शंस अब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे और अब आप अपना टीवी यहाँ पर एंजॉय कर सकते हैं। और किसी भी स्मार्ट टीवी की तरह आप इसके अंदर प्ले स्टोर से Apps को डाउनलोड कर सकते हो, अकाउंट्स को मैनेज कर सकते हो। और इस स्मार्ट टीवी का अगर आपको रिमोट चाहिए तो अपने मोबाइल के अंदर कोई भी Android TV रिमोट ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हैं और वहां से इसे आप कंट्रोल कर सकते हैं। क्यों दोस्तों, पसंद आया वीडियो? अब लाइक करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए क्या कहना पड़ेगा? चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो और पुराने हो तो वीडियो को लाइक जरूर करो और अपने दोस्तों को भी बताओ। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।